Welcome to eco exam. Eco exam मैं अमित लाल आप सबका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के इस टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे केमिस्ट्री से 50 सवालों को जो Competitive Exam में लगातार पूछे गए हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें और साथ में बेल का आइकन जरूर दबाएं। अगर आप हमसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर जुड़ना चाहते हैं तो Amit Lal dot in search करके आप हमसे जुड़ सकते हैं और ट्विटर पर Amit Lal underscore in search करें और टेलीग्राम पर हमसे जुड़ने के लिए मैंने लिंक को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पर आपको सारे वीडियो का ऑडियो एवं पीडीएफ फाइल एक जगह मिल जाएंगे। क्विज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि प्रत्येक क्वेश्चन के आंसर को बताने के लिए मैं आपको पाँच सेकंड का समय देता हूं, जो कि आपकी स्पीड को बनाए रखता है। इस तरह से आपका एक छोटा सेल्फ टेस्ट हो जाएगा, जो कि बहुत जरूरी होता है सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए। तो चलिए क्विज को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, मरकरी को किस धातु के पात्र में रखा जाता है? इसका आंसर बताने के लिए मिलेंगे आपको पाँच सेकेंड का समय, जो कि स्टार्ट होते हैं अब। तो मरकरी को जो लोहे वाले धातु के पात्र में रखा जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए लोहा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, सफेद स्वर्ण के नाम से किसको जाना जाता है? सफेद स्वर्ण के नाम से जो प्लेटियम को जाना जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए प्लेटियम सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, आयतन के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात कितना होगा? तो आयतन के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का जो अनुपात होता है टू रेशियो वन का होता है, तो यहाँ पर option number B two ratio one सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, नाभिकीय रिएक्टर की रचना के लिए अनिवार्य तत्व कौन सा है? नाभिकीय रिएक्टर की रचना के लिए जो अनिवार्य तत्व है वो क्या है? जर्कोनियम है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जर्कोनियम सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे पास, ट्रांजिस्टर बनाने में आमतौर पर किसका इस्तेमाल किया जाता है? ट्रांजिस्टर बनाने में आमतौर पे जो है सिलिकॉन का इस्तेमाल किया जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सिलिकॉन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, शुद्ध सोना कितने कैरेट्स का होता है? शुद्ध सोना जो है 24 कैरेट का होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी 24 कैरेट सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्न में से कौन सामान्य ताप पर द्रव है? तो यहाँ पर जो है पारा जो सामान्य ताप पर द्रव है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी पारा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, पारा का निष्कर्षण किया जाता है किस विधि, कहाँ से?
पारा का जो निष्कर्षण किया था सीनेबार से किया जाता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सीनेबार से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारी जल की खोज किसने की थी? तो भारी जल की खोज जो की थी एच यूरे ने किया था। तो यहाँ पर option number B H Urey सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास, निम्न में से कौन एक द्रव धातु है? तो निम्न में से मरकरी एक द्रव धातु है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी मरकरी सही हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्न में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहती है? तो गैलियम धातु जो है कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी गैलियम सही हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है? तो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो उत्तरदायी गैस है कार्बन डाइऑक्साइड है। तो यहाँ पर option number B carbon dioxide gas सही हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अंडे का बाह्य खोल प्रमुखतः किसका बना होता है? अंडे का जो बाह्य खोल होता है प्रमुखतः कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक कैल्शियम कार्बोनेट सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास, वाहनों से उत्सर्जित धुएं में किसकी उपस्थिति से जो है प्रदूषण होता है? वाहनों से उत्सर्जित धुएं में जो है सीसा की उपस्थिति के कारण जो प्रदूषण होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सीसा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सीसा का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? सीसा का निष्कर्षण मुख्यतः गैलना से किया जाता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक गैलना सही हो जाएगा। नमकीन पानी लोहे के पाइप को जंग लगाकर चटका देते हैं, तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? नमकीन पानी जो है लोहे के पाइप को जंग लगाकर चटका देते हैं, तो इस प्रक्रिया को हम संक्षारण कहते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी संक्षारण सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, लोहे को इस्पात में बदलने के लिए कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी। तो आपको यहाँ पे यानी निकिल सही हो जाएगा। तो लोहे के इस्पात में बदलने के लिए जो है निकेल धातु मिलाई जाती है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, हाइड्रोजन को वायु में जलाने पर क्या प्राप्त होता है?
हाँ तो इसका राइट आंसर है जल। अगर हम हाइड्रोजन को वायु में जलाएंगे तो वहाँ पे जो है हमें जल प्राप्त होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से किसके टेप रिकॉर्डर की लेप, टेप लेपित रहती है? तो फेरोमैग्नेटिक चूर्ण जो है टेप रिकॉर्डर पर टेप की तरह लेपित रहती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ये फेरोमैग्नेटिक टेप सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या कहते हैं? हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को जो है टाइट्रियम कहा जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी टाइट्रियम से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, बढ़ते हुए पौधे को निम्नलिखित में से किस तत्व की सबसे अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है? तो बढ़ते हुए पौधे को जो है नाइट्रोजन तत्व की सबसे अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी नाइट्रोजन से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 है हमारे पास, आजकल सड़कों की रोशनी में पीले लैंप बहुतायत में प्रयुक्त हो रहे हैं, इन लैंपों की निम्नलिखित में से किसका उपयोग करते हैं? तो इन लैंपों में जो सोडियम का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सोडियम से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है हमारे पास, किस पदार्थ के लगाने से कटे स्थान से रक्त बहना रुक बंद हो जाता है? फेरिक क्लोराइड वाले पदार्थ को लगाने से जो है कटे हुए स्थान पर रक्त का बहना बंद हो जाता है। तो यहाँ पर option number A ferric chloride सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, डॉक्टरों द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस कौन सी है? डॉक्टरों के द्वारा जो है एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग में लाए जाने वाली जो हास्य गैस है वो नाइट्रस ऑक्साइड है। तो यहाँ पर option number B nitrous oxide N two O सही हो जाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन धातु पीतल, कांस्य तथा जर्मन सिल्वर इन सभी में उभय घटक के रूप में विद्यमान है? निम्नलिखित में से जो तांबा धातु जो है पीतल, कांस्य तथा जर्मन सिल्वर इन सभी में उभय घटक के रूप में विद्यमान है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए तांबा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26, क्वार्ट्ज किससे बनता है? तो क्वार्ट्ज जो है कैल्शियम सिलिकेट से बनता है। तो यहाँ पर option number D calcium silicate सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, शून्य समूह में रखे गए तत्व किस नाम से जाने जाते हैं?
शून्य समूह में रखा गया तत्व जो निष्क्रिय तत्व के नाम से जाने जाते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी निष्क्रिय तत्व सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 28 है, वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? वनस्पति घी के निर्माण में जो हाइड्रोजन गैस उपयुक्त होती है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हाइड्रोजन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, निम्नलिखित में से किसे भविष्य का धातु कहते हैं? तो भविष्य का धातु जो हम टाइटेनियम को कहते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी टाइटेनियम सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है हमारे पास, सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो वह क्या कर, क्रिया करेगा? सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो तैरता हुआ जलने लगेगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी तैरता हुआ जलने लगेगा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, वायुयान निर्माण में निम्न में से कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? वायुयान निर्माण में जो है पैलेडियम धातु जो प्रयुक्त की जाती है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए पैलेडियम धातु सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है हमारे पास, वायु में थोड़ी देर रखने के बाद किसी धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वह धातु क्या है? वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग की जो बेसिक कार्बोनेट की परत जमती है वह धातु तांबा है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी तांबा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, संचायक बैटरियों में निम्नलिखित में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? संचायक बैटरियों में जो है निम्नलिखित में से सीसा धातु का प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सीसा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, तड़ित चालक निर्मित होते हैं किसका? तड़ित चालक जो बनाए जाते हैं तांबे के बनाए जाते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी तांबा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है हमारे पास, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए क्या मिलाई जाती है? तो स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए उसमें क्रोमियम मिलाया जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी क्रोमियम की मात्रा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों के फिलामेंट के रूप में प्रयुक्त होती है? टंगस्टन धातु जो रोशनी के बल्बों में के फिलामेंट के रूप में प्रयुक्त होती है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी टंगस्टन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, कृत्रिम हीरा के नाम से किसको जाना जाता है?
कृत्रिम हीरा के नाम से सिलिकॉन कार्बाइड को जाना जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सिलिकॉन कार्बाइड सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नांकित में कौन कठोरतम धातु है? तो प्लेटिनम सबसे कठोरतम धातु है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी प्लेटिनम से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है? भार के अनुपात में जल और हाइड्रोजन में जो सॉरी जल में जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं उनके अनुपात जो है वन संबंधे एट होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है हमारे पास, निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी धातु नमक के तनु अम्ल की क्रिया के हाइड्रोजन गैस नहीं देती है? तो निम्नलिखित धातुओं में से सी यानी कॉपर धातु जो नमक के तनु अम्ल की क्रिया से जो हाइड्रोजन गैस नहीं देती। तो यहाँ पे option number B C U सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है हमारे पास, निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? निम्नलिखित में से तांबा धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी तांबा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है हमारे पास, लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा है? तो लोहे का जो शुद्धतम रूप होता है वो पिटवा लोहा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी पिटवा लोहा से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है हमारे पास, सौर सेलों में प्रयुक्त होने वाले मुख्य पदार्थ कौन है? तो सौर सेलों में प्रयुक्त होने वाले मुख्य पदार्थ जो सिलिकॉन है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर है सिलिकॉन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है हमारे पास, निम्न में से कौन सा धातु अमलगम नहीं बनाता है? तो निम्न में से लोहा धातु जो है अमलगम नहीं बनाता। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी लोहा से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, सोना को कठोर बनाने के लिए उनमें क्या मिलाया जाता है? सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें तांबा मिलाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी तांबा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है हमारे पास, कैलोरीमीटर बनाया जाता है किसका? तो जो कैलोरीमीटर बनाया जाता है वो तांबे का बनाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी तांबा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, प्रकाश रासायनिक धूप कोहरे बनाने के समय निम्नलिखित में से कौन सा गैस उत्पन्न होता है?
तो प्रकाश रासायनिक धूप को हरे बनाने के समय निम्नलिखित में से नाइट्रोजन ऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर option number A nitrogen oxide से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48 है, पेट्रोल से लगने वाली आग के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है? पेट्रोल से लगने वाली आग के लिए जो है झाग वाला अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए झाग वाला सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49 है हमारे पास, विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो विद्युत बल्ब का जो तंतु बना होता है वो टंगस्टन का बना होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी टंगस्टन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 है हमारे पास, पौधे नाइट्रोजन किस रूप में ग्रहण करते हैं? पौधे नाइट्रोजन जो है नाइट्रेट के रूप में ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी नाइट्रेट सही हो जाएगा। तो ये था हमारा आज का वीडियो क्विज, आपको ये कैसा लगा और आपने 50 सवालों में से सही जवाब कितने का दिया, प्लीज कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगर अभी तक आपने हमारे ECOEXAM यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। Eco exam always with you. Thank you for watching me.